बागल कोड़ पीपल परशी चलाव दिन पराएं इस प्रोग्राम में यह हमारी पुष्टिस्मती कि कि तल लीट का रेजर्ट आया आज आना था रेजर्ट ले एक दिन पहले आ गया तो उससे हमने एक पैदा यह हासिल हुआ कि नदीन साहफ के हातों हमारे मेडिकल अचीवर्स तो हम आपके इंट्राइक्शन के साथ ही मैं उससाथ करेंगे मैं सबसे पहले जनाब अब्स दानी खांसाँ असलाम और रहुत अबहुत की कभी हैं काफी बातियां के सामया आप चुकी है मैं सबसे पहले नदीम अदीन साहफ के बादेशन को मुबारख बद देता हुए उनकी महनतों और पोशिशों और दौाओं से लाने उनको उन्चा मपामाता किया अल्ला ताला इसको उनके लिए मुबारख करे भाई नदीम अदीन से मैं उमीद करता हूँ कि वो जिस तादिम मैदान में आगे बढ़े और जिस मनसब और उहदे को उनके हासिल किया वो सबसे पहले अपने दिल और दिमाग में इबाद रखेंगे कि मैं मुसल्मा हूँ और अप मेरे जिम्में जो फराइज मनसबी है दीन की शाद, दीन की सरवलंदी मैं इस मनसब से इंशालला दीन की सरफराजी और खुलंदी के लिए कोशिश करता हूँ इंशालला मैं मुम्मित करता हूँ यह ज़रूर ऐसा करेगी कि सबसे पहले हमारे हम दीन के दाई है, मुगलिन है और उसके बाद सब पुछ है तो फिर मैं मुम्मित करता हूँ कि इंशालला यह नसरी बड़े पहदे पर वो अपने खिदमान अंजां देगे बल्कु उसके साथ साथ कावम और मिल्नत की खिदमा भी करेंगी अल्हाला इनकी उम्र गरास परमाए आफ आसे बल्हाइद से खिदम की हससे लाहिम की इफादत परमाए और खूर तरफिया से नमाजे वाद दावम और मिल्नत करा हूँ गजाट अल्हाला आए असमी साम पर दाइश करता हूँ कि वो प्लमाते है असलाम आलेकु वराहमत लाहिव वर्कातु अल्हाला आएश करता हूँ जहां में अहल इमा बसूरत फुर्शीद जीते हैं इदर ढूबे उधर निकले उधर दूबे तर निकले बड़ी खुशी और मसल्थ की बात अल्ला अथारत र। टाला इनसान के इरादे में वो टाकत रखी है वो सलाहियत रखी है कि इनसान अगर अल्ला की रजा के लिए जिस इरादे को मभूत ठाम minsता है अल्ला उसके इरादे में कामियादी अता करते हैं आधिर मुबारक जाद में मेरे दोस्त भाई मुहम्मद नाइम अदीन साहब और इसी तरह से उनके साहवजाद मुहम्मद नाइम अदीन अल्ला इनको बरकतों से माला माल फर्माए और तरकियों से अधा ताला ऐसा रोशन फर्माए जैसे मैं अपने शेर के अंदर उनको इशारा कर चुपा हूँ और अपने इरादे और अजाएं को शुरूरी से इस बात को रखे थे कि मैं अपने खिद्मत खल्ग के एतिबार से पास ही में बोलिश टॉन रहता है पिर उसके बास माई रहता हूं तो आईएस आफिसर या यूटिएस आफिसर जैसे भी आप जन्ना बनना है वो इरादां को लेकर आप अपने मंजिलां में रवान दवा रहे वालदयन की महनतें और काविशें यहां तक के सिविल इंधिनियर बनने के पाद इनके हास्ना ने कंजी नहीं आई बलके अल्ला ने इनके अजाएं में बड़ोतरी का नतीजा पेश करते हुए इनके हास्ना को काम्याबी के गदम साम में रखाते हुए मंजिलां को बामुराद और बामकस्द बनाया है इसी खाहिश को मैं जिक के गहराईयों से मुबारक बात देते हुए मैं ये कहूंगा फिर वही शेर के अंदर जहां में एहल इमा वसुर्वत कुर्शी जीते हैं इधर दूपे अधर निकले अधर दूपे इधर निकले अलाह दौर रखो दाला इंको सारे आलम के अंदर रोषिन फर्मा करें इनके ज़िये से दुनिया में अम अमिल्द का काम इता फर्माए अमारे दर्मियान मिस्टर अवीनाज दी मॉझूद है सभीडरी स्टेपोपिसर तर्ड माईनेरी स्फेला नमस्टार और इस कंशेन के एंडिन दो नतीम उदिन के सर्ड इस उनको बहुत और एक पर में आपके तरब से और द्बाटमेंट के तरब से भी बहुत बहुत बढ़ाये देताम उनको और सबीजो और सेथ के बैटे सभी जीदे स्कों मेरा भ्रना और सब स्टूजेंट को भी दियारी करना है आपको भी महारत जाना है तो इसके लिए हमारे डिपार्टमेंट में भी एक प्रोग्राम चला रहे है यहाँ पर प्रीकोचिंग दिया जाता है, You biber के ज़ो अस्परेंट्स है आपके भाय रहेंगे, या आपकी जो भी प्रेंट्स है, इनको आप पोथों, आपकी ओन्निक्ला है, निकला है तो प्रीकोचिंग रहता है, अमारे दिपार्टमेट की तरफ से जो भी लॉगिन करके आपको आपे अप्लिकेशन जाग सकते हैं दस तारिक उसकी लास डेट है जो भी इंट्रेस्टेड है आपके भाई होंगे या कि आपके अपके पास जो भी है इनको आप बोल तो अरड़ी हम सब्सक्राइब नियूज आटम आया है तो इसकी जरिये आप वैंग आपो प्रूपी से एक्जाम देने होगी तो एक्जाम में जो मरेट लिस्ट बना थे मेरेट इस बना के जो एक्जाम आपने उनको जो जो धिल्ली जाना चाता है तो उनको धिल्ली भी पैस रहता इंस्टूशन का सब्गोस वाजराम राम का जेवर स्टाइश के लिए 75,000 करनाड़का देती है और उसके बाद आपके माहिने के लिए पर मंद 30,000 रुपिस आपकी एक्स्टेश भी गवर्मेंट की तरफ से दिया जाता है तो यह आप benefit है minority department की तरफ से चलाई जा रही है और इसमें पूरे minority बच्चों के लिए है तो आप जो भी है उनको थोड़ा आप बोल लिए तो वह इसका benefit ले सकते हैं आगे जाके sir की तरफ वह भी कामी अभी अभी आसरी कर सकते हैं यह हमारे तरफ से department की तरफ से request ले आप जो भी है advertisement अभी को बहुत जाए और इसे चोड़ को भी आप बता रहे हैं यूपीसी सेलेक्शन होने है UPSC exam EAS या EPSO this is one of the toughest exam in the world not only in India this one of the toughest exam in the world तो इसलिए मैं sir को और इस बार बताई देता हूँ really really very hats up for sir तो जैसे अभी sir आपके sir भी बोल रहते हैं कि engineering या medical वहां पे कतम नहीं होती आपकी job वहां से शुरू होती है जो भी आप कहां से भी आए हैं तो यहां से आप successful हो के जाते हैं तो यह हम सब के लिए motivation रहेगा जो next generation है उनके लिए भी motivation रहेगा तो इसलिए आप engineering, medical या जो भी BA करो, PST करो महीं कि आप अपना studies मत रोको आपका aim रहना चाहिए कि आप भी UPSC लिखे मेरा request ही है सा हार एक बच्छा, हार एक student जो है UPSC को एक ना इक बार आप लिखे क्यूंकि this exam is completely different from all other exams engineering हो, medical हो या entrance हो आपकी कोई भी exam हो उसे हटके है यह यह इसमें आपकी जो practical knowledge है और जो आपके self confidence है फूरा इसमें test होता है तो इसलिए मेरा request है आप सब इसको एक बार सोचिए और इसको लिखना लिखें आप अपने life में और मैं यह generally observe करता हूं मेरे कुल including me that when we are studying in 11th or 12th class we don't even spend time to know about what is happening around us तो आप everyday half an hour news के लिए रखें निकाल के अपना time जो है जो की international duty news आता है एक half an hour 8.30 को आता है और फूस भीनी है और everyday morning half an hour paper आप पढ़िए newspaper अन्यर्ड हो या English हो या उर्दू हो जो भी आपको suit होता है गोए half an hour आप पढ़िए उसके तुरू आपका general knowledge भी informat होगा या आगे जाके आपको जो भी exam लिखते हैं उसमें भी आपको help होगा और हमारा office मैलोर में है आपका जो भी minority के related जो भी आपको issues रहते हैं आप वहां के हंदर discuss करते हैं scholarship हो या या UPSC के जो free coaching का है जो भी है उनको वहां पगेजिए हैं और उनको guide करेंगा इसने बूलते हो हैं मेरे को यहां पर भुलाके हैं मेरा अधार भी करें और मेरे को time busy है पाथ करने के लिए इसके लिए अप्रेटिस करको मैं अपना अन्वाद करेंगा thank you thank you अभी मुक्तसर एक दो मिनेट महीं हमारा मेमाना अपनी बात पताब करेंगे आओ नदीन स्राफने प्राइटिस को जनाब मौला नद मौरीस के मानी सांग से लिए इसनाब करेंगा स्टेज पर मौन अफ्रोज मौत्रम नदीम अदिन सहाब और उनके वालिदें और सिक्रेटरी विस्टम इंस्टेशन और दीगर असालता एक्राम और जुमिदारा अजीज तालबा और तालिबाद बड़ी खुशी और मसलत हो रही है आप लोगों के तर्मियार बैटकर आप लोग हमारे पौंग के रोशन मुस्तबिल हैं अल्ला से दुआ है करता आपको हर मकाम पे काम्याबी से हमकिनार परमाएं और यक्सूरी से जुस्तजू से जो आपकी रहबरी की जा रही है उसमें आप आगे बढ़ते चले जाएं वह बिजाएं न करें अपना एक एम लेकर चलें एक मकसद लेकर चलें एक टार्गेट बनाएं लाइफ का कि वह टार्गेट हमारा है हमको वहां तक पहुँचना है इससे अकर एक छोटी सी जो ही मिसाल मेरे जहन में आ रही है वाकिया चोटा सा याद आ रहा है कि अकबर और बीरबल अकबर आजम के बारे में तहानिया बहुत सारी है कि बीरबल जो हमका एक वजीर खास था बहुत शातिर था बहुत जहीन था बहुत दिमाग वाला था अकबर पज़वी मशुरा करना होता था तो उससे ही मशुरा किया करता था प्रिक्तार में पिस्ता लिखा वारे कि बीरबर जो है जो वजिर का काम किया करता था दूसेरे मुल्ख में गया वहाँ पे जाने के बाद वहाँ के बादशार की तारीव में तो वाश्चा ने ये भी कहा कि भई आप हमारी हुकुमत को ऐसा मैसुस करते हैं बताईए टो वीरबर पर उल्ख कहा कि भई हजरता आपकी हुकुमत तो चोधिरान गाल के चांद की तरह है आपकी हुकुमत के बादे क्या बोलता आपकी हुकुमत दुनिया के कौने क्वे में एपनी भी प्रमों रही है इसकी तिना मिल गई अकबर सहाब को अकबर सहाब बड़े गुस्सा हुए एक पर हमारा वजीर हुआ और दूसरी इलादी के पादिशा की दाजिट किया कर बना रहे इससे पहरे कि बीरबर अपने इलादे में वापस आता अपनी हुकुमत में वापस आता अकबर ने उनके खिलाब वाने चाली कर लिया जैसे ही हमारी साध्क में दाजिए हो जाए फोर्ट उसको गिरितार कर लिया जाए चनाछे अकबर की खुम के मतादिद बेरबर को गिरितार कर लिया गया और बुल buffalo के या गया और उसके पर मुकदमा चला वहां पर ये बात ये दिवी थी कि मुझे बात्षा की तारीफ किया था कि आपकी हुकुमत जो है चौद्वी राथ की चांग की तरह है तो उसी बात्षा ने फिर पुछा था कि आपकी हुकुमत केसी है आप जहां के वजीर हैं वहां की हुकुमत केसी है तो पीरवर ने कहा, ने हमारी हुकुमत का हाउग तो ऐसा है, पहली रात की चांग की तरह है, यनि पहली रात का चांग कम नजर आता है, लोग आखे फाल फाल कर देखते हैं, और चौदरी रात का चांग कुछ हमवदार होता है, तो ये बात अकबर को बड़ी नागवाद उ पहली रात के चांक कहा आप इस तरह इचा Masi Unida उस्ता वह बलब ये है कि चोद्वी का जो चांक होता है और मुकंमल अपने ता intern प्राइब में बत्रक्ते सब्सक्राइबों करने, फैसे हम विए दिसर Quintal आरी का हलता गना कसधा। तो पिद्धर के लिए खास तौर से अमारे जिदे के लिए पहरी रागी चान की तरह है अल्ला से दुआ है ये एक चान हमारे राज की तरह है कि इसी पिसाल वो है तौर्गी राग और तुर जोवे जिला को जह मनोबर कर दे अल्लाग से दुआ है, आसीफ साहब से भी यहाद भी दुआ है